अपने से आगे किसी ओर का सूचना यही है मैं से हमका कदम इसलिए अपने जीवन को सुरक्षित बनाओ तुरंट अपना इंशुरेंस करवाओ इन पंक्तियों में तुमें किस विशे की बारे में पता चलता है कि हम यहां किस विशे पे चर्चा करेंगे तुमने अक्सर टीवी पर समाचार पत्तर में काफी विग्यापन देखे होंगे एक और उधारन देती हूँ जीवन के साथ भी और जीवन के बाद भी यह किस कंपनी का स्लोगन है सोचो सोचो किस कंपनी का है यह हां जी यह है L.I.C. बीमा कंपनी का स्लोगन बीमा होता क्या है किस के बारे में पता है बीमा शब्द का मतलब क्या होता है बीमा शब्द फार्सी भाषा से आया है जिसका अर्थ है जिम्मेडारी लेना यानि कि जोखिम भरे समय से अपने आपको सुरक्षित करना बीमा का व्यापक अर्थ है बीमा पत्तर में वढ़ने घटना के घटित होने पर एक निश्चित धंडाशी बीमा कमपनी कराने वाले बीमा कराने वाले व्यक्ति को परदान करती है तो बीमा कराने वाले कमपनी के बीच में और गरहक के मध्ये में एक कड़ी काम करती है उस कड़ी का नाम है बीमा एजेंट आएए एक ऐसी महान हस्ती से आपको मिलवाते हैं क्या आप जानते हो कि दीतु नंदा लगातार आठ साल तक सरफ स्रेस्ट बीमा एजेंट का पुरसकार पाने वाली महिला है और ये देखिए कि ये एक रोचक बात हो रहा है कि एसको लाइफ नामक बीमा कंपनी की सीओ शीरी मती रीतु नंदा का नाम बहुत परसिद है क्यों? क्योंकि इनों ने एक दिन में 17,000 पैंशन पॉलिसियों को बेचने के कारण इनका नाम गिनिस बुक को वर्ल्ड रिकॉर्ड में दरज है क्या तुम सोचते हो ऐसा क्यों संभव हो पाता है? ऐसा संभव इसलिए हो पाता है कि जब एक तो हमारे अंदर क्या हो? शिक्षा हो और धैर्य हो ज्यान हो और एक सबसे बड़ी चीज वो है पोजिटिव थिंकिंग यानि कि सकारातमक सोच कि ऐसी सोच जो दूसरों की सोच को बदल जा सकती है तबी एक बीमा एजेंट बन सकता है ये हैं मयूर शेटी बजाज एलाइंस के सीई ओ तो आपने जाना कि एक कुशल बीमा एजेंट बनने के लिए भाशा पर अधिकार होना बहुत जरूरी है